हाय एवरीवन, सो मैं हूं Bhavna Matla from the Wheel of Fortune 369 से आप सभी की टैरो कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि आज शाम को आपकी पर्सन आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, ठीक है, क्या उनके थॉट्स हैं आज शाम के। तो ये आज हम चेकआउट करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। और आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ तो फटाफट से लाइक करना है इस वीडियो को, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं गाइज। मैंने एक WhatsApp GROUP भी क्रिएट करा है, अगर आप चाहें तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे WhatsApp GROUP का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर मैं काफ़ी रेमेडीज़ भी शेयर करती हूँ और काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो इफ़ यू वांट आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए WhatsApp GROUP पर ही आपने क्लिक करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे, जो मेरी टीम का नंबर है, उसी पे आप कॉन्टैक्ट करें। कमेंट में दिए गए किसी भी नंबर पे कॉन्टैक्ट नहीं करना है because वो मेरा नहीं है। एंड इट्स, अगर आप वहाँ कॉन्टैक्ट करते हैं तो ऑफकोर्स आप अपने रिस्क पर कर रहे हैं। एंड अगर आप चाहते हैं तो आप एनर्जाइज क्रिस्टल्स भी हमसे परचेज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये है Rose quartz का क्रिस्टल जो कि हेल्प करता है आपकी रिलेशनशिप को हील करने में, आपके पर्सन को आपकी ज़िंदगी में वापस लाने के लिए, आपके इमोशंस को बैलेंस करने के लिए। तो ये है रिलेशनशिप Bracelets. एमेथीस्ट आपको हेल्प करता है आपकी इंट्यूशन पावर को इंक्रीज करने में। अगर आप गुड लक चाहते हैं अपने बिजनेस में तो आपके लिए है टाइगर आई स्टोन। अगर आपको लग रहा है कि आपके रिलेशनशिप में बहुत Negativity है तो आप इस ब्लैक टर्मलाइन को वेयर कर सकते हैं। आपको या आपके पर्सन के माइंड में बहुत ज़्यादा Negativity है या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके रिलेशनशिप को नज़र लग गई, तो ईविल आई Bracelet है, ब्लैक टर्मलाइन Bracelet है, आप इन bracelets को ले सकते हैं और अपने लेफ्ट हैंड में वेयर कर सकते हैं। आपके नाम से ही चार्ज होकर आप तक पहुंच जाएगा। आ, इसके बारे में अगर और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ऑफकोर्स आप मेरी टीम को कांटेक्ट करें। चलिए आगे चलते हैं। एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है गाइस, जितना पर्सन आपके साथ आ, के रेजोनेट करता है उतना रखें, बाकी चीज़ों को इग्नोर कर सकते हैं। कभी भी इस रीडिंग को चेकआउट करें। बेसिकली ये रीडिंग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए है, ठीक है। और चलिए तो आगे देखते हैं। जब मैं कार्ड्स को शफल करूँ तो अपने पर्सन के बारे में सोचते रहें। देखते हैं आज शाम को आपके पर्सन आपको लेकर क्या कुछ है जो सोच रहे हैं। प्लीज डिवाइन यूनिवर्स एंजल्स बताएं मेरे व्यूअर्स को कि उनके पर्सन आज शाम को उनको लेकर क्या कुछ सोच रहे हैं। Nine of pentacles, okay, eight of pentacles, the hermit, strength, knight of pentacles, okay, ten of swords, knight of swords, Two of pentacles, okay, queen of pentacles and six of cups. Bottom of the deck we have devil. ठीक है, तो यहाँ पर जो ज़ोडिएक साइंस आज शाम के लिए प्रोमिनेंट है वो है, ओके, वो है Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpion and Pisces. और लियो यहाँ पर भी है, ठीक है, एयर साइन भी है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस। ऑलमोस्ट सारे ज़ोडिएक साइंस यहाँ पर अवेलेबल हैं। आ, ये आपके आपके पर्सन के हो सकते हैं। तो आज जो एनर्जी मुझे दिख रही है, लाइक सबसे पहला ही कार्ड है नाइन ऑफ पेंटिकल्स का, तो बॉटम कार्ड हमारे पास डेविल का आउट करा है, यानी मे बी आपके पर्सन आपकी तरफ ना बहुत ज़्यादा खिंचाव महसूस कर रहे हैं, बहुत अट्रैक्शन महसूस कर रहे हैं, आपकी कमी को महसूस कर रहे हैं। वो आ, कहीं ना कहीं जो डेविल की एनर्जी है ना, वो बहुत ज़्यादा फिजिकल अट्रैक्शन आपके पर्सन की तरफ दिखा रही है, ठीक है, यानी आपके पर्सन बहुत ज़्यादा फिजिकली अट्रैक्ट हो रहे हैं आपकी तरफ, ठीक है। मे बी वो आपसे मिलना चाह रहे हैं, उनकी बहुत इच्छा हो रही है कि वो आपसे मिले आकर, ठीक है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स भी है, हर्मिट भी है, अकेलापन आज शाम को भी उनको खाए जा रहा है बार बार, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि उनके साथ ना मतलब कोई भी नहीं है जिनके साथ वो अपने इमोशंस को शेयर कर सकें। बहुत परेशानी में वो दिख रहे हैं, उनको ऐसे लग रहा है कि अब जैसे कुछ भी उनके हाथ में नहीं रहा, कुछ भी उनके कंट्रोल में नहीं रहा, सब कुछ जो वो चाह रहे थे सब कुछ उनके हाथ से चला गया है, ठीक है। मे बी उनकी हेल्थ भी ज़्यादा अच्छी नहीं दिख रही है आज शाम को, मे बी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, ओवर थिंकिंग में है, और इतना ज़्यादा ओवर थिंकिंग की सिचुएशन में जाते जा रहे हैं कि वो अपने लिए ही नेगेटिव हो गए हैं। उनको ऐसे लग रहा है कि जो रिलेशनशिप ख़राब हुआ है ये इनके खुद की वजह से हुआ है। Knight of pentacle, ten of swords की पेन को कहीं ना कहीं वो झेलते हुए दिख रहे हैं, उस दर्द को महसूस कर रहे हैं। अगर उनका बस चले तो अभी भाग कर आपके पास आ जाए, अभी आपसे मिलना चाह रहे हैं। मे बी आपको बहुत जल्दी अपने पर्सन से कोई हिंट मिल सकता है, ठीक है, जैसे वो कोई आपका मैसेज कर सकते हैं, आपको कॉल कर सकते हैं, आपकी कोई पिक्चर को लाइक कर सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक करते हुए दिख रहे हैं। मे बी वो देख रहे हैं, सोशल मीडिया पे चेकआउट कर रहे हैं कि आप कहाँ कब क्या कर रहे हो, ठीक है। अगर आपने कोई नई ड्रेस परचेज करी है, उनके माइंड ना इतना ज़्यादा ओवर थिंकिंग है कि आपके लिए ना वो बहुत कुछ है जो सोच रहे हैं, आपके साथ फ्यूचर अपना इमेजिन कर रहे हैं। अगर मैं जैसे कहूँ ना कि आप अगर सोशल मीडिया पे डाल रहे हो, अपने नए कपड़े आपने परचेज करे हैं, न्यू क्लोथ्स या फिर न्यू हेयर कट आपने कराया है, मैनिक्योर करवाया है, कुछ भी, ठीक है, तो उनको ऐसा महसूस हो रहा है कि यार आपने किसके लिए करवाया, आप वो तो आपके पास है नहीं, तो वो उनकी एनर्जी आपके लिए पॉजिटिव महसूस हो रहा है। अगर आप किसी और के साथ बात कर रहे हो ना तो वो उनको बहुत बुरा लगता है, ठीक है, और अभी भी बुरा लग रहा है उनको, ये चीज़ महसूस हो रही है जैसे आप ना मूव ऑन कर चुके हो अपनी ज़िंदगी में, आप उन्हें भूल चुके हो, और ये चीज़ उनको ज़्यादा दर्द दे रही है। कितने ही बिजी क्यों ना हो लेकिन फिर भी काम में महसूस दे रहे हैं।
रीयूनियन रिकन्सिलेशन तो डेफिनेटली चाह रहे हैं वो, सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है, प्यार बहुत करते हैं वो आपसे। अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि गैप जो आया है इससे आपके पर्सन का प्यार आपके लिए कम हो गया है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो गैप आया है इस गैप के पीछे भी एक रीज़न है। इस गैप के पीछे भी ये रीज़न है कि वो ये गैप आपके पर्सन को ना एक लेसन सिखाना चाहता है कि उन्होंने जो आपके साथ करा है वो गलत है और फ्यूचर में वो उस चीज़ को रिपीट ना करें। ये लेसन है उनके लिए कि वो आपकी इंपॉर्टेंस को समझ सके, आपकी वैल्यूज़ को समझे। ठीक है, अभी आपने बहुत कुछ इस रिलेशनशिप में दिया है, what I believe queen of pentacles. ठीक है, खुद चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ कर कर आपने बहुत कुछ इस रिलेशनशिप में दिया है। ठीक है, और लेकिन आपके पर्सन ने कभी भी उन चीज़ों की कदर नहीं करी, वो सिर्फ आपकी एक ड्यूटी समझकर उसे भूल गए हैं। लेकिन अब जो ये गैप क्रिएट हुआ है ना, इससे वो समझ रहे हैं, सीख रहे हैं कि वो सिर्फ आपकी एक ड्यूटी नहीं थी, वो आपका प्यार था जो आपने उन्हें दिया है। अच्छा, सिर्फ ये एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए नहीं है, बल्कि यहाँ पर मुझे ऐसे दिख रहा है कि मे बी कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन भी आप लोगों की लाइफ में है। ठीक है, मे बी आपका सिचुएशन ऑन एंड ऑफ हो सकता है, यानी बात होती है फिर गैप आ जाता है, बात होती है फिर गैप आ जाता है। मे बी ऐसा भी कुछ है कि बहुत Negativity आ रखी है आपके पर्सन की लाइफ में, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रखे हैं आपके बारे में सोचते हुए। ठीक है, एंड uh, वो जो Negativity है ना उनके ऊपर हावी हो रही है। अच्छा, गलती उनकी है, ठीक है, मे बी उन्होंने शायद आपको छोड़ा है, लेकिन वो ऐसा महसूस कर रहे हैं जैसे गलती आपने करी है। वो आपसे कॉल या मैसेजेस की कहीं ना कहीं अपेक्षा रख रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि आप उन्हें कॉल करो, आप उन्हें मैसेज करो, आप उनसे माफ़ी मांगो। ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं ना you know आपने उन्हें हैबिट डाल दी है। हैबिट डाल दी है किस चीज़ की, कि आप उन्हें हमेशा कॉल करते थे, आप उन्हें हमेशा मनाते थे, तो इस चीज़ की हैबिट आप उसे डाल चुके हो। और ऐसी हैबिट की वजह से ना वो इसी चीज़ को महसूस कर रहे हैं कि आपको उन्हें कॉल करना चाहिए, आपको उन्हें मैसेज करना चाहिए। अकड़ बहुत है, गुस्सा बहुत जल्दी आता है। अच्छा, और आपकी थिंकिंग ऐसी है कि अगर एक पर्सन गुस्सा है तो सामने वाले को शांत हो जाना चाहिए, इसलिए आप हमेशा शांत हो जाते थे। इसीलिए शायद आपके पर्सन की एनर्जी बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग रही है, ठीक है, पॉजेसिव रहे हैं वो। लेकिन अब भी उनकी ऐसी एनर्जी है कि आपसे बात करने के लिए तड़प रहे हैं, ठीक है, आपसे कांटेक्ट करने के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल है उनकी, क्योंकि वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कॉल और मैसेज की, और ना ही वो कॉल मैसेज आपकी तरफ से जा रहा है, वो कर नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पर नो कांटेक्ट जो है ना वो बढ़ता हुआ दिख रहा है। ठीक है, तो स्टेप बाय स्टेप उनको सीखने दो लेसन्स जो यूनिवर्स ने उन्हें सिखाना है ना, जो डिवाइन ने उन्हें लेसन सिखाने हैं, उन्हें सीखने दो। ठीक है, ये गैप अगर अभी ख़त्म हो गया तो फ्यूचर में फिर आएगा।
ठीक है, इसलिए इस गैप को जितना है, इस गैप को उतना रहने दो, ठीक है। उसको जल्दी ख़त्म करने की कोशिश मत करो, उसको सीखने दो उनका प्रॉपर लेसन। जब वो प्रॉपर लेसन सीख जाएंगे, क्योंकि तब डिवाइन खुद उन्हें आपके पास भेजेगा। वो दर्द को महसूस कर रहे हैं, आपकी इंपॉर्टेंस को महसूस कर रहे हैं, टेन ऑफ स्वॉर्ड्स का पेन वो महसूस कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि जैसे ये लेसन वो सीख जाएंगे ना, वो खुद दौड़ कर आपके पास आएंगे, ठीक है, खुद दौड़ कर आपके पास आएंगे। तो ये कहीं ना कहीं उनकी एनर्जी ही देखने को मिली है। चलिए देखते हैं कि अगर आपका उनसे कांटेक्ट होता है, ठीक है, तो कब होगा। कॉल, मैसेज, कोई भी हिंट यूनिवर्स हमें बताएं कि कब उनके पर्सन उन्हें कोई कॉल, मैसेज या कोई एक्शन शो करेंगे। कार्ड ऑफ अबंडेंस, यूनिवर्स हमें बताए कि उनकी तरफ से क्या एक्शन उठकर आएगा। देखिए, beyond illusion, ordinariness and slowing down. At the bottom reconciliation अपने आप दिख रहा। तो यहाँ पर भी अगर मैं देखूँ ना, तो आपके जो पर्सन है ना, डेफिनेटली आपको एक्शन शो करेंगे, ठीक है। डेफिनेटली उनकी तरफ से आपको एक्शन देखने को मिलेगा, maybe within next one month, ठीक है। एक महीने के अंदर में भी, आज से जब आप इस वीडियो को देख रहे हो, क्योंकि एक टाइमलेस रीडिंग है, तो जब आप इस वीडियो को देख रहे हो उसके एक मंथ के अंदर अंदर आपको उनकी तरफ से कोई एक्शन देखने को मिल सकता है। और वो एक्शन लाइक आपको उनका प्यार दिखेगा बियॉन्ड इल्यूजन, क्योंकि अब तब तक उनके प्यार का जो एक होता है ना कि परसेंटेज, वो बढ़ चुकी होगी बियॉन्ड इल्यूजन, हद से ज़्यादा कहीं ना कहीं आपको उनका प्यार देखने को मिलेगा। बहुत चेंजेस आपको उनके अंदर देखने को मिलेंगे जो इस गैप ने उन्हें सिखाए हैं। मैंने कहा ना, वो लेसन्स, लेसन्स उन्हें सीखने दो, ठीक है। जब वो लेसन्स को सीख लेंगे तो डेफिनेटली खुद उठकर आपके पास आएंगे, क्योंकि अभी वो अगर चल रहे हैं ना तो वो इस कछुए की रफ्तार से चल रहे हैं, यानी एक टॉर्टोइस की तरह, बहुत धीरे धीरे, ठीक है। धीरे धीरे उनकी समझ खुल रही है, धीरे धीरे वो उन चीज़ों को रियलाइज़ कर रहे हैं, आपकी वैल्यू को रियलाइज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली जब आप उनसे बात करोगे ना, आपको बहुत चेंज देखने को मिलेगा उनकी फीलिंग्स में, उनके थॉट्स में, ठीक है। और उनकी तरफ से आपको खुद कॉल आएगा, खुद मैसेज आएगा। मे बी अगर आप एक साथ वर्क प्लेस में, एक ही वर्क प्लेस में काम करते हो, एक ही स्कूल में हो, एक ही कॉलेज में हो, ठीक है, एक ही वर्क प्लेस में हो, एक ही कॉलोनी में हो, मुझे ऐसे दिख रहा है ऑर्डिनरीनेस की एनर्जी से, ठीक है, तो वो आपको डायरेक्टली अप्रोच करेंगे, ठीक है। Maybe within one month वो आपको डायरेक्टली अप्रोच करेंगे। और अगर आप यहाँ तक पहुँचो तो डेफिनेटली ये एक साइन है आपके लिए कि वो बहुत जल्दी आपको अप्रोच करने भी वाले हैं, ठीक है। तो this is the reading for today. अगर आपके साथ रेजोनेट करिए तो डेफिनेटली लाइक, कमेंट, शेयर करो, बताओ मुझे। Thank you so much, bye bye and take care.